Everyone, welcome back to next part of reaction mechanism. So in today's chapter we will discuss about the electrophilic and nucleophilic aromatic substitution reaction. ठीक है, यदि उससे पहले यदि हम लास्ट पार्ट को यदि समराइज करें तो हमने बोल सकते हैं कि हम लास्ट पार्ट में हमने एल्कीन की रिएक्शन पढ़ी थी, एल्कीन की रिएक्शन पढ़ी थी एज लाइक बी are to का एडिशन पढ़ा था हमने, और हमने इस पर किसका इफेक्ट देखा था, हमने सॉल्वेंट का इफेक्ट देखा था कि जब मान लो कि जो अपने पास जो सी एल टू है वो अपने पास जो नॉन पोलर सॉल्वेंट रहेगा, नॉन पोलर सॉल्वेंट रहेगा उसमें कौन सा एडिशन देता है, एंटी एडिशन देता था। और ये अपने पास जो सी एल टू है वो अपने पास पोलर सॉल्वेंट में बोल रहे थे हम कि ये कौन सा एडिशन देता था, ये सिन एडिशन देता था। और हमने एक एग्जाम्पल लिया था और उस केस में हमने बताया था, ठीक है, उस केस में हमने बताया था कि यदि स्टेरिक होगा तो ये क्या करेगा, अपनी ज्योमेट्री चेंज कर लेगा और उसके अकॉर्डिंग प्रोडक्ट फॉर्म करेगा, ठीक है। ऐसे ही मर्क्यूरिक आयन की बात की थी हमने कि यदि अपने पास चिलेट रहा, चिलेशन रहा अपने पास तो क्या होगा अपने पास, यदि सिन एडिशन देगा, सिन एडिशन देगा, और यदि अपने पास चिलेशन नहीं रहा तो अपने पास एंटी एडिशन दे रहा था। कौन सा एडिशन दे रहा था, एंटी एडिशन दे रहा था, ठीक है। एमसीपीबी की बात हमने नहीं की, लेकिन ये हम जब आगे कोई रिएक्शन पढ़ेंगे, जब नेम रिएक्शन पढ़ेंगे तब हम इसको, इसको कंसिडर करेंगे, ठीक है। एच बी आर की रिएक्शन पढ़ी थी और हमने बोला था कि जो कार्बोकेटाइन है, जो कार्बोकेटाइन है वो कहाँ पे बनेगा, जहाँ पे मोर सब्स्टिट्यूटेड कार्बन हो, मतलब मोर सब्स्टिट्यूटेड पे ज़्यादा कार्बोकेटाइन फॉर्म होगा। उसकी बात की थी हमने स्टेबिलिटी के अकॉर्डिंग, स्टेबिलिटी के अकॉर्डिंग बात की थी, ठीक है। तो ये बात हमने लास्ट चैप्टर में की थी। अब हम क्या करते हैं कि जो हमने अब तक जो रिएक्शन मैकेनिज्म पढ़ते आ रहे हैं तो आपने देखा होगा कि हमेशा हमने यही ड्रॉ किया है। तो यदि बात करें सबस्ट्रेट की तो सबस्ट्रेट अपने पास क्या हो सकता है, इलेक्ट्रॉन डिफिशियंट हो सकता है और अपने पास इलेक्ट्रॉन रिच हो सकता है, ठीक है। तो जो अब तक जो पार्ट एट तक है वो हमने कौन कौन सी रिएक्शन पढ़ चुके हैं और आज के चैप्टर में हम कौन सी रिएक्शन पढ़ने वाले हैं तो इसके हिसाब से हम समझ सकते हैं। देखो यदि अपने पास इलेक्ट्रॉन डिफिशियंट सेंटर हुआ तो इस पर कौन सी रिएक्शन होगी, Nucleophilic रिएक्शन होगी। और Nucleophilic में भी अपने पास यदि लिविंग ग्रुप रहा तो Nucleophilic Substitution Reaction रहेगी। तो ये आज के चैप्टर में हम पढ़ने वाले हैं, किस आज के चैप्टर में पढ़ने वाले हैं, नाइन्थ चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। ऐसे ही यदि लिविंग ग्रुप रहा नहीं रहा अपने पास, लिविंग ग्रुप नहीं रहा तो उसमें कौन सी रिएक्शन होगी अपने पास, Nucleophilic एडिशन रिएक्शन होगी। यहाँ पे लिविंग ग्रुप था तो यहाँ पे लिविंग ग्रुप नहीं है, तो यहाँ पे कौन सी एडिशन रिएक्शन होगी। तो हम बोल सकते हैं कि हमने जो कार्बोनिल की रिएक्शन पढ़ी थी, हमने कार्बोनिल, कार्बोनिल की रिएक्शन पढ़ी है, तो उसके अंदर हमने ये देखा था कि वहाँ पे कोई लिविंग ग्रुप नहीं था, ठीक है। ऐसे यदि इलेक्ट्रॉन रिच की बात करें तो इलेक्ट्रॉन रिच में भी दो रिएक्शन पॉसिबल है, कौन कौन सी, Electrophilic रिएक्शन होगी और उसमें भी कौन सी होगी। देखो यदि अपने पास लिविंग ग्रुप रहा तो सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन रहेगी और लिविंग ग्रुप नहीं रहा तो अपने पास Electrophilic एडिशन रिएक्शन रहेगी, ठीक है। तो देखो ये वाली बात भी हमने कर चुके हैं, अपने पास जो लिविंग ग्रुप था तो उसकी बात भी हम कर चुके हैं। तो आज के चैप्टर में जो रेड कलर में शो कर रखा है तो वही दो रिएक्शन है पढ़ने वाले हैं, ठीक है।
ये बात करने वाले हैं। तो देखो हम आगे मूव करने से पहले एक जो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो मैं आपको समझा देता हूँ और उसको बोलते हैं वन फोर एडिशन। क्या बोलते हैं? वन फोर एडिशन। तो ये जब हमने एल्किन की रिएक्शन पढ़ रहे थे तो हम ये क्या भूल गए थे। तो हम क्या करते हैं, इस एग्जाम्पल को हम अच्छे से देखते हैं और यहाँ पे जो होमोलूमो कंसेप्ट है, जो एक्चुअल जो बात है वो समझते हैं। तो मान लो कि मेरे पास कोई कॉन्जुगेट डाइन है, मेरे पास कोई कॉन्जुगेट डाइन है और मेरे को बोला जाता है कि मेरे पास है ना बी are to है और इसके साथ रिएक्शन करवानी है, ठीक है। मेरे को बी are to दे रखा है और कोई कंडीशन नहीं दे रखी, कोई कंडीशन नहीं दे रखी, मतलब कोई हीट नहीं दे रखा और कुछ भी नहीं दे रखा। तो देखो इसके केस में क्या था कि अपने पास दो पॉसिबिलिटी थी। देखो पहला देखा जाए तो ये क्या था अपने पास, ये कुछ ऐसा इंसर्ट हो जाए, ये कुछ ऐसा इंसर्ट हो जाए, ठीक है, ये बी आर अपने पास कुछ ऐसा इंसर्ट हो जाए। यहाँ पे हम स्टीरियो की बात नहीं कर रहे हैं, ठीक है, स्टीरियो की बात हम पहले कर चुके हैं, ये कोई एक जनरल एग्जाम्पल ले रहे हैं, ठीक है। तो देखो अब इसके अंदर क्या होगा, जो बी आर था, जो ये एक बी आर फॉर्म हो गया, अब अपने पास कौन सा बचा, बी आर माइनस बचा। तो ये क्या करेगा, देखो ये हमेशा पहले हमें पता ही है कि more substituted carbocation more stable होता है, तो मतलब यदि इधर से ओपन होगा तो यहाँ पे कार्बोकेटाइन फॉर्म होगा और इधर से ओपन हुआ तो अपने पास यहाँ पे कार्बोकेटाइन फॉर्म होगा। तो कौन सा कार्बोकेटाइन फॉर्म करना चाहिए हमें, तो बेसिकली ये कार्बोकेटाइन फॉर्म करना चाहिए हमें, ठीक है। तो देखो ये यदि हम कार्बोकेटाइन यहाँ पे फॉर्म करते हैं तो ये बी आर का क्या करेगा, यहाँ पे अटैक करेगा, ठीक है। और प्रोडक्ट कौन सा फॉर्म हो जाएगा अपना, प्रोडक्ट कुछ ऐसा बोल सकते हैं कि यहाँ पे बी आर लग गया अपना, तो यहाँ पे अपने पास बी आर लग गया, ठीक है। अब क्या बोलते हैं कि ये जो बी आर है, जो ये वाला जो बी आर, बी आर है वो क्या कर सकता है अपने पास, यहाँ पे भी तो वो डोनेट कर सकता है ना, यहाँ पे डोनेट करके इसको ओपन कर दे, ठीक है, ओपन करके ये फिर इधर मूव कर जाएगा। तो इसके केस में यदि ये वन फोर ही कर रहा है, ये वन फोर है और ये वन टू है, तो वन फोर के केस में अपने पास कौन सा प्रोडक्ट फॉर्म होगा, देखो वन फोर के केस में अपने पास कुछ प्रोडक्ट ऐसा फॉर्म हो गया, यहाँ पे बी आर आ गया, यहाँ पे बी आर आ गया, ठीक है। अब यहाँ पे बोला जाता है कि जो ये वन फोर एडिशन है वो हीट की प्रेजेंस में होता है। वन फोर वन क्या वन जो फोर है, वन फोर एडिशन है वो हीट की प्रेजेंस में होता है। तो देखो जो लॉजिक है, लॉजिक की बात करें तो देखो हम होमोलूमो से पढ़ सकते हैं। किससे पढ़ेंगे हम, होमोलूमो से। तो देखो यहाँ पे हम स्टार्टिंग से ये बात करें तो इसके अंदर हम देख सकते हैं कि हमने देखा था, क्या देखा था कि जो अपने पास ये न्यूक्लियोफाइल है, जो न्यूक्लियोफाइल है उसकी एनर्जी कुछ यहाँ पे थी अपने पास, और जो हम अपने होमोलूमो की बात करें तो देखो यहाँ पे दो होमोलूमो है। तो जो यहाँ पे देखो, यहाँ पे बोल सकते हैं कि जो ये वाला सेंटर है, जो ये वाला सेंटर है, यहाँ पे क्या है, पार्शली कार्बोकेटाइन फॉर्म हो रहा होगा। ये क्या हो रहा है, कुछ ऐसा बोल सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे बोल सकते हैं कि यहाँ पे पार्शली पॉजिटिव चार्ज फॉर्म हो रहा होगा, तभी तो बी आर यहाँ पे अटैक कर रहा है, तभी तो यहाँ पे बी आर अटैक कर रहा है। तो हम बोल सकते हैं कि जो पार्शली एटॉमिक ऑर्बिटल बोल सकते हैं इसको, पार्शली एटॉमिक ऑर्बिटल बोल सकते हैं, ठीक है। और हम यदि बात करें किसकी, जो डबल बॉन्ड है, जो सी डबल बॉन्ड, ये अपने पास सी डबल बॉन्ड सी वाला है, तो ये अपने पास जो सी डबल बॉन्ड सी है, तो इसके केस में हम क्या देख सकते हैं कि ये क्या कर सकता है अपने पास, यहाँ पे अपने पास pi star C double bond C हो सकता है, ठीक है। और यहाँ पे देखा जाए ऊपर तो यहाँ पे बोल सकते हैं हम सिग्मा स्टार, इसके ऊपर देख सकते हैं सिग्मा स्टार बी आर देख सकते हैं, ठीक है, सिग्मा स्टार बी आर देख सकते हैं। तो देखो अब यहाँ पे जो न्यूक्लियोफाइल है, जो न्यूक्लियोफाइल है उसके यदि हम एब्सेंस ऑफ हीट देखते हैं तो ये क्या करेगा अपने पास, यहाँ पे इसके पास इतनी एनर्जी रहेगी नहीं, इसके पास इतनी एनर्जी रहेगी नहीं, ये एनर्जी के करस्पॉन्डिंग हम देख रहे हैं यहाँ पे इतनी एनर्जी रहेगी नहीं, तो ये क्या करेगा, एटॉमिक ऑर्बिटल में डोनेट करने की कोशिश करेगा, ये एटॉमिक ऑर्बिटल में डोनेट करने की कोशिश करेगा। तो ये क्या करेगा कि वन टू एडिशन दे देगा, वन टू एडिशन दे देगा, क्योंकि यहाँ पे जो कार्बोकेटाइन फॉर्म हो रहा है, यहाँ पे जो कार्बोकेटाइन फॉर्म हो रहा है वो क्या बोल सकते हैं हम, एटॉमिक ऑर्बिटल की तरह बोल सकते हैं। तो ये क्या करेगा, एटॉमिक ऑर्बिटल में यहाँ पे डोनेट करेगा, ठीक है। यदि हम इसको थोड़ी सी हीट दे दें, यदि हम थोड़ी सी हीट दे दें तो क्या करेगा ये, इसके पास ये एनर्जी बढ़ जाएगी, तो एनर्जी बढ़ जाएगी तो ये क्या करेगा यहाँ पे, यहाँ पे क्या करेगा फिर इसमें डोनेट कर सकता है, ये इसमें डोनेट कर सकता है ना अब तो इसके पास एनर्जी है तो, क्योंकि यहाँ पे देखो तो यहाँ पे यदि हमने एडिशन करवाया तो यहाँ पे बोल सकते हैं कि थोड़े बी आर की साइज लार्ज होने की वजह से क्या हो सकता है, स्टेरिक हो सकता है। तो ये क्या करेगा अपने पास, ये पाई स्टार में डोनेट करेगा तो क्या रहेंगे, जो बी आर बी आर है वो क्या रहेंगे, अपने एक दूसरे से दूर रहेंगे, एक दूसरे से दूर रहेंगे, तो हम बोल सकते हैं कि भाई ये प्रोडक्ट मोर स्टेबल होगा, ठीक है। तो ये थर्मोडायनेमिक प्रोडक्ट है, तो इसके अंदर पाई स्टार सी सी में कब डोनेट करेगा, जब हम हीट देंगे। तो बोलते हैं कि जो इससे जो प्रोडक्ट फॉर्म होता है उसको बोलते हैं हम थर्मोडायनेमिकली फेवरेबल, थर्मोडायनेमिकली फेवरेबल, और जो अपने पास वन टू एडिशन होता है वो बोलते हैं हम काइनेटिकली फेवरेबल, काइनेटिकली फेवरेबल, ठीक है। ऐसे ही यदि हम नेक्स्ट चैप्टर की बात करें, मतलब नेक्स्ट टॉपिक की बात करें जो आज का टॉपिक है, तो ये हमने देखो जो ये लास्ट पार्ट में हमने नहीं पढ़ा था तो हमने यहाँ पे डिस्कस कर लिया, ये होमो लूमो के अकॉर्डिंग समझा जा सकता है अच्छे से। अब हम बात करते हैं कि आज का जो टॉपिक है उसको हम कैसे कंसिडर करने वाले हैं, कैसे नहीं करने वाले। तो मैं आपको बता दूं, पहले हम जनरल मैकेनिज्म की बात करेंगे, बेसिक से बात करेंगे, और फिर हम उसके बाद में बात करेंगे कि एग्जाम में कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो मेन मोटिव रहेगा अपन का अपना कि एग्जाम में कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। सिलेक्टिविटी कैसे रहेगी, रीजियो सिलेक्टिविटी क्या रहेगी, कहाँ पे अटैक करेगा कहाँ नहीं करेगा, ठीक है। देखो जनरल सबको समझ में आता है, लेकिन बात आ जाती है कि जब एग्जाम में क्वेश्चन आंसर आते हैं तब। तो बात करें यदि अपने पास जो बेंजीन रिंग होती है तो उसकी बात करें तो बेंजीन रिंग में क्या होता है, जो पाई इलेक्ट्रॉन क्लाउड रहता है, ठीक है, तो उसके अंदर क्या होता है, जो अपर लेयर होती है उसमें भी क्या रहता है अपने पास बॉन्डिंग रहता है, और जो नीचे वाले होता है उसमें भी अपने पास क्या रहता है, बॉन्डिंग रहता है, ठीक है। तो इसमें क्या करेगा, जो ये जो अटैक होगा, जो इलेक्ट्रोफाइल अटैक करेगा वो क्या कर सकता है अपने पास, कोई सी प्लेन से कर सकता है, ठीक है, कोई से प्लेन से कर सकता है, मतलब अप, अप साइड से भी कर सकता है और डाउन साइड से भी कर सकता है, ठीक। तो देखो यहाँ पे क्या होगा, पहले सिग्मा कॉम्प्लेक्स होगा। सिग्मा कॉम्प्लेक्स का मतलब ये है कि अपने पास क्या हो रहा होगा, यहाँ पे सिग्मा बॉन्ड फॉर्मेशन हो रहा होगा, सिग्मा बॉन्ड फॉर्मेशन हो रहा होगा। और जो अपना जो ये लास्ट वाला, जो थर्ड वाला फिगर है उसमें अपन बोल सकते हैं कि अपने पास कौन सा फॉर्म हो रहा होगा, पाई कॉम्प्लेक्स हो रहा होगा।
अब पाई कॉम्प्लेक्स क्यों बोल रहे हैं इसको, क्योंकि यहाँ पे जो लास्ट में यहाँ पे क्या होगा, देखो ये, ये वापस बॉन्ड इधर मूव करेगा तो अपने पास क्या होगा, यहाँ पे डबल बॉन्ड आ रहा होगा, डबल बॉन्ड आ रहा होगा। हम इसको जनरल मैकेनिज्म से पढ़ने वाले हैं। तो देखो यहाँ पे क्या होगा, पाई कॉम्प्लेक्स होगा, ठीक है, यहाँ पे अपने पास सिग्मा कॉम्प्लेक्स है, ठीक। अब देखो इसको जनरल देखा जाए, जनरल देखा जाए तो पहले क्या होगा कि जो अपना इलेक्ट्रोफाइल आएगा, जो अपना इलेक्ट्रोफाइल आएगा तो इस पे इलेक्ट्रोफाइल पे क्या करेगा, अपने पास बेंजीन जो रिंग है वो क्या है अपने पास, इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रो बोल सकते हैं कि ये अपने पास इलेक्ट्रॉन डेंस है, मतलब क्या बोल सकते हैं इसको हम, इलेक्ट्रॉन डेंस स्पीसीज है, इलेक्ट्रॉन डेंस स्पीसीज है, ठीक है। इलेक्ट्रॉन डेंस सबस्ट्रेट हुआ तो ये क्या करेगा, Electrophilic सेंटर पे अटैक करेगा, तो ये कुछ ऐसा से इसने अटैक कर दिया, ठीक है। तो देखो इसके अंदर जो ये वाला बॉन्ड फॉर्म हुआ था वो क्या हो रहा था अपने पास, सिग्मा कॉम्प्लेक्स फॉर्म हो रहा था। अब क्या करेगा, जो बेस आएगा यहाँ पे, ये पहली स्टेप है, यहाँ पे ये क्या है, पहली स्टेप है। अब क्या करेगा, कोई बेस रहेगा और वो क्या करेगा, हाइड्रोजन को अब्स्ट्रैक्ट करेगा और यहाँ पे क्या करेगा, ये एडिशन हो जाएगा। यहाँ पे क्या हो जाएगा, एडिशन बोल नहीं बोल सकते हम इसको, बोल सकते हैं एलिमिनेशन हो जाएगा और बोल सकते हैं सब्सटीट्यूट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ये निकल रहा है, ये रिमूव हो रहा है, तो यहाँ पे बोल रहे हैं हम कि सब्सटीट्यूट कर रहा है, कि मतलब जो इलेक्ट्रोफाइल आया वो क्या कर रहा है कि हाइड्रोजन को रिमूव कर रहा है, तो इसका मतलब सब्सटीट्यूशन हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करेगा, ये क्यों जा रहा है, अब यहाँ पे क्यों जा रहा है ये, क्योंकि एरोमेटिसिटी गेन करेगा ये, जो एरोमेटिसिटी है वो यहाँ पे गेन हो रहा होगा, इसलिए ये हाइड्रोजन अपने पास रिमूव हो रहा होगा, ठीक। अब इसको यदि हम सिलेक्टिविटी देखें, देखो यहीं पे हम सिलेक्टिविटी की बात कर ले तो देखो सपोज करो अपने पास कोई एग्जाम्पल है, अब अपने पास कोई एग्जाम्पल है, ये कुछ ऐसा एग्जाम्पल है, यहाँ पे कुछ ऐसा एग्जाम्पल है। अब हमसे पूछा जाए कि जो इलेक्ट्रोफाइल है वो उसका अटैक कहाँ होगा, कौन से कार्बन पे होगा, तो देखो देखा जाए तो इलेक्ट्रोफाइल अपने पास आएगा तो ये क्या कर सकता है, या तो यहाँ से डोनेट कर सकता है अपने पास, तो यहाँ पे यहाँ पे डोनेट करा, सपोज करो मेरा कि इसने इसी कार्बन पे अपने पास क्या आ गया, एडिशन हो गया, पहली रिएक्शन में, पहले स्टेप में अपने पास कुछ ऐसा फॉर्म हो गया, ठीक है। यहाँ पे कार्बोकैटायन फॉर्म हो गया, यहाँ पे कार्बोकैटायन फॉर्म हो गया। अब देखो इसके पास या एक तो ये पॉसिबिलिटी थी और दूसरी पॉसिबिलिटी थी कि ये क्या कर सकता था अपने पास कि यहाँ पे अपने पास ये एडिशन ना करके क्या यहाँ पे कर सकता था, ये अपने पास यहाँ पे एडिशन हो गया इसका, ठीक है, यहाँ पे एडिशन हो गया और यहाँ पे क्या हो गया अपने पास कार्बोकैटायन फॉर्म हो गया, ठीक। अब देखो अब इसके पास दो पॉसिबिलिटी थी, इसके पास दो पॉसिबिलिटी है अपने पास, इसके पास सॉरी यहाँ पे ये ई प्लस यहाँ पे अटैक नहीं करके हम बोल सकते हैं कि ये ई प्लस अपना कहाँ पे अटैक कर रहा है, ये ई प्लस यहाँ पे अटैक कर रहा है, ई प्लस कहाँ पे अटैक यहाँ पे कर रहा है, ठीक है, मतलब यहाँ इस कार्बन पे तो क्यों करेगा, ठीक, तो यहाँ पे ई प्लस यहाँ पे अटैक कर रहा है। अब देखो इसके अंदर दो पॉसिबिलिटी है कि या तो अपने पास ये वाला रिएक्शन जाए, मतलब पाथ टू बोल सकते हैं इसको, यहाँ पे पाथ टू बोल सकते हैं, और एक यहाँ पे जब बोल सकते हैं इसको पाथ वन। तो अपने पास रिएक्शन कौन सी जाएगी, अपने पास रिएक्शन कौन सी जाएगी, तो देखो यदि इसमें होमोलुमो की बात करें, यदि इसमें पाथ वन में यदि हम होमोलुमो की बात करें तो देखो यहाँ पे क्या होगा, जो अपने पास जो कार्बोकैटायन फॉर्म हो रहा होगा, तो अपने पास यहाँ पे जो क्या है, यहाँ पे क्या है अपने पास हाइड्रोजन है, तो ये हाइड्रोजन किसमें डोनेट करा होगा, ये सिग्मा स्टार किसमें करा होगा, सॉरी ये क्या कर रहा होगा, जो एटॉमिक ऑर्बिटल है अपना पी जेड ऑर्बिटल है वो किसका है अपने पास, सी S I M E three के उसमें कर रहा होगा। यहाँ पे क्या कर रहा होगा, एटॉमिक ऑर्बिटल है जो उसको बोलते हैं हम पी जेड ऑर्बिटल है, वो किसका होगा, C S M, C S I M E three का होगा, ठीक है। तो एक तो इसमें डोनेट करेगा। और यदि हम इसकी बात करें जो अपने पास जो सेकंड वाला है, जो सेकंड वाला है उसके अंदर जो यदि हाइड्रोजन होगा तो वो किसके एटॉमिक ऑर्बिटल में करेगा, जो सेकंड वाला है एटॉमिक ऑर्बिटल वो किसके पी जेड ऑर्बिटल कौन सा है अपने पास, सिग्मा, सिग्मा स्टार बोल सकते, सॉरी, तो पी जेड ऑर्बिटल है वो बोल सकते हैं अपने पास सी सी का है अपने पास, मतलब सी सी का है, ठीक है। तो यहाँ पे जो हाइड्रोजन रहा तो वो क्या करेगा अपने पास कार्बन का रहेगा ना, सी एच बोल सकते हैं हम, ये इसका सी एच का रहेगा, ठीक है। तो अब देखो इसके अंदर हम देख सकते हैं कि ये जो एनर्जी, इसकी एनर्जी है सी एस आई में, C S I M E three की एनर्जी है एटॉमिक ऑर्बिटल की, वो क्या रहेगी, डाउन रहेगी, क्योंकि ये मोर स्टेबल है, ठीक है, ये मोर स्टेबल है। तो देखो बेसिकली क्या होता है कि ये वाला जो हाइड्रोजन है वो यहाँ पे मूव करता है और इसको रिमूव कर देता है। तो इसके अंदर जो पाथ वन है वो फॉलो करता है, पाथ टू फॉलो नहीं करता। उसका रीजन ये है कि जो यहाँ पे किसमें डोनेट कर रहा था, जो अपने पास जो सी एच है, जो सी एच है एटॉमिक ऑर्बिटल, वो किसमें कर रहा था, अपने पास सी सी में डोनेट कर रहा था, सॉरी यहाँ पे सी सी आएगा, ठीक है। जो सी एच है वो क्या कर रहा था, अपने पास सी सी में डोनेट कर रहा था, ठीक है। तो यहाँ पे सी सी में डोनेट कर रहा था, यहाँ पे C S I M I three में कर रहा था। तो कौन सा ज़्यादा स्टेबल था अपने पास, कौन सा ज़्यादा स्टेबल है अपने पास, तो ये बोल सकते हैं कि अपने पास ये पाथ वन वाला अपने फेवर करेगा, ठीक है। तो हम ऐसे ही क्वेश्चन आगे पढ़ने वाले हैं, ठीक। तो देखो यदि हमने एल्किन की बात करी थी, हमने जब ब्रोमिनेशन की बात की थी तो उसमें हमने बोला था कि ये क्या कर सकता है, बी are to डालने पे अपने ये नॉर्मल कंडीशन पे भी अपने पास इसका एडिशन हो जाता है। लेकिन हम बात करें किसकी, जब हम एरोमेटिक मतलब बेंजीन रिंग की बात करते हैं और बोलते हैं कि जो बी are to है उसका एडिशन हो जाएगा, तो ये पॉसिबल नहीं है, ये पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या होगा कि जो बी are to है, जो बी are to है उसका एडिशन हमें किसकी प्रेजेंस में करवाना पड़ेगा, कोई अपने पास लुईस एसिड रहेगा, तो उसका रीज़न ये बोल सकते हैं कि अपने को जो बी are to है उसको एक्टिवेट करना पड़ेगा, क्योंकि जो अपने पास जो बेंजीन रिंग है, जो अपने पास जो बेंजीन रिंग है वो क्या करती है कि वो बहुत ज़्यादा स्टेबल होती है, बहुत ज़्यादा स्टेबल होती है। उसकी वजह से ये क्या करती है कि नॉर्मल कंडीशन पे ये एक्टिवेट नहीं हो पाती, नॉर्मल कंडीशन पे एक्टिवेट नहीं हो पाती। तो क्या करते हैं, जो बी are to है उसको क्या कर सकते हैं हम, मोर Electrophilic सेंटर बनाते हैं, और फिर क्या करेगा ये बेंजीन अपने पास ये जो इलेक्ट्रॉन क्लाउड है वो क्या करेगा, डोनेट करेगा, ठीक है। तो देखो हम जब एल्किन की बात करें तो, तो हमने बोला था कि बी are to का भी एडिशन हो रहा था और M C P B A का भी अपने पास, जैसे R C, R C O three H का भी अपने पास क्या हो रहा था, यहाँ पे, यहाँ पे एडिशन हो रहा था, एडिशन हो रहा था और इंसर्शन हो रहा था। जबकि अपने पास यदि बेंजीन में देखा जाए तो जो बी are to है, जो बी are to है तो उसके अंदर Electrophilic बोल सकते हैं कि अपने पास Electrophilic Aromatic Substitution नहीं हो रहा था, ठीक है।
तो ये इसका रीज़न क्या बोल सकते हैं हम, देखो इसका रीज़न क्या बोल सकते हैं कि ये क्यों नहीं हो रहा था, तो ये हमने अभी देखा कि ये क्या, क्या बोलते हैं कि ये एक्टिवेट नहीं रहती। जो बेंजीन है, बेंजीन रिंग है अपने पास, इसकी क्या, ये बहुत ज़्यादा स्टेबल रहती है, बहुत ज़्यादा स्टेबल रहती है। और जो बी are to होता है कि उसको क्या बोलते हैं कि इसके अंदर जो अपने पास जो पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज है, पार्शियल पॉजिटिव और पार्शियल नेगेटिव चार्ज है, तो वो क्या है, इतना Electrophilic सेंटर नहीं हो पाता है, Electrophilic सेंटर नहीं होता है, उसकी वजह से ये रिएक्शन नहीं देते, दोनों ही रिएक्शन नहीं जाती, ठीक है। तो देखो जो आज के जो चैप्टर में हम रिएक्शन पढ़ने वाले हैं उनको हमने दो पार्ट में बांटा है। पहला है Electrophilic Aromatic Substitution और दूसरा है Nucleophilic Aromatic Substitution, ठीक है। यदि Electrophilic Aromatic Substitution की बात करें तो उसमें हम पढ़ेंगे हेलोजनेशन पढ़ेंगे, जैसे बी are to का एडिशन पढ़ेंगे, आई टू का एडिशन पढ़ेंगे, ठीक है। ये सब हमने, हम इसमें पढ़ने वाले हैं, ठीक। हम बात करेंगे नाइट्रेशन की, सल्फोनेशन की, Friedel Craft alkylation and acylation की, वो किसमें बात करेंगे हम, Electrophilic Aromatic Substitution में। ऐसे ही यदि Nucleophilic Aromatic Substitution की बात करूँ तो हम उसमें पढ़ने वाले इप्सो रिएक्शन पढ़ने वाले हैं। देखो इप्सो रिएक्शन कौन सी होती है कौन सी नहीं होती, सबसे ज़्यादा ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये क्या हुआ अपने पास इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। और इसके बाद में जो इप्सो रिएक्शन है उसी को हम बोलते हैं एडिशन एलिमिनेशन मैकेनिज्म, ठीक है। और जो सेकंड होगी वो अपनी रहेगी elimination addition mechanism, the benzyne mechanism, ठीक है, एलिमिनेशन एडिशन मैकेनिज्म, और ये थी अपने पास एडिशन एलिमिनेशन मैकेनिज्म, ठीक है। तो ये अपने पास यहाँ पे दो इसमें पढ़ने वाले हैं, ठीक। तो हम स्टार्ट करते हैं किससे, हेलोजनेशन से स्टार्ट करें। तो हेलोजनेशन में क्या होगा, देखो हमने बोला था कि अपने पास जो बी are to है उसका एडिशन नॉर्मली नहीं होता, तो इसमें क्या करेंगे, पहले इसको क्या करेंगे हम, क्या यहाँ पे इसको एक्टिवेट करेंगे, इस, इसको एक्टिवेट करेंगे मतलब क्या करेंगे हम, इस, इसको स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोफाइल बनाएंगे, ठीक है। स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोफाइल बनाएंगे तो यहाँ पे क्या है, लुईस एसिड यहाँ पे बाइंड कर देंगे, तो यहाँ पे क्या होगा, पार्शियल पॉजिटिव चार्ज ज़्यादा रहेगा। तो सेकंड स्टेप में क्या होगा, जो इलेक्ट्रोफिलिक्स है वो यहाँ पे अटैक करेगा, मतलब जो न्यूक्लियोफाइल है अपना, न्यूक्लियोफाइल बोल सकते हैं और बोल सकते हैं इलेक्ट्रॉन क्लाउड है, वो क्या करेगा यहाँ पे अटैक करेगा, इस पे, इस बी आर पे अटैक करा तो ये क्या करेगा, यहाँ पे, यहाँ पे ये लिविंग ग्रुप निकल जाएगा, मतलब बोल सकते हैं कि बी are to यहाँ से निकल जाएगा। तो पहले केस में क्या होगा, अपने पास ये सिग्मा कॉम्प्लेक्स फॉर्म होगा, और उसके बाद में अपने पास क्या होगा, ये बी जो हाइड्रोजन है वो क्या करेगा, जो F E B R four बना अपना कॉम्प्लेक्स वो इसको अपस्टेट कर लेगा और यहाँ पे क्या बने रहेगा, ब्रोमोबेंजीन बना देगा। ऐसे ही यदि हम बात, बात करें किसकी, एनर्जी लेवल की बात करें तो देखो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जो अपना पास जो रिएक्टेंट है, जो अपने यहाँ पे रिएक्टेंट कौन से थे, बेंजीन थे, बी are to था, वो F E B R three था। तो इसके अंदर जो ये वाली है, ये वाली जो ये वाली स्टेप है, जो फर्स्ट स्टेप है उसमें क्या है, ये अपने पास क्या है, ये स्लो स्टेप है, यहाँ पे स्लो स्टेप है, ठीक है। तो ये देखो ये डिपेंड करता है कि अपने पास की जो Electrophilic सेंटर है वो कितना अपने पास Electrophilic है, ठीक है। मतलब बोल सकते हैं कि जो ई प्लस फॉर्म हो रहा है वो कितना मतलब पॉजिटिव चार्ज जनरेट कर रहा है, तो उसी के अकॉर्डिंग यहाँ इसको कंसिडर किया जाता है, आर डी एस बोल सकते हैं इसको, कि अपने पास यदि Electrophilic सेंटर ज़्यादा रहा तो वहाँ पे उस हिसाब से अटैक करेगा, Electrophilic सेंटर यदि कम रहा तो अपने पास वो धीरे रिएक्शन रहेगी, मतलब स्लो रिएक्शन रहेगी। तो इसको हमने रेट डिटरमाइन स्टेप दिया गया, ठीक है। और यहाँ पे जो यहाँ पे जो इंटरमीडिएट फॉर्म हुआ है, यहाँ पे इंटरमीडिएट फॉर्म हुआ उसको बोलते हैं हम सिग्मा कॉम्प्लेक्स बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पे ये क्या हो रहा है, सिग्मा बॉन्ड का फॉर्मेशन हो रहा है। यहाँ पे फिर सेकंड ट्रांजिशन स्टेट के बाद में यहाँ पे प्रोडक्ट रहेगा, यहाँ पे प्रोडक्ट ये मोर स्टेबल है, ठीक है। तभी ये रिएक्शन अपने पास राइट हैंड साइड में फॉरवर्ड जा रही है, मतलब फॉरवर्ड जा रही है, ठीक है। अब ऐसे ही यदि हम आयोडोनेशन की बात करें तो इसमें क्या होगा, देखो जो आई टू होता है, जो आई टू होता है नॉर्मली क्या है, ये अपने पास ये Electrophilic सेंटर नहीं होता, इतना Electrophilic सेंटर नहीं होता, ठीक है, कि हम डायरेक्ट रिएक्शन करवा दें। तो उसकी वजह से हम क्या करते हैं, इसमें एच एन ओ थ्री डालते हैं। तो जो एच एन ओ थ्री है वो क्या करता है, जो ये क्या करता है, यहाँ पे Electrophilic सेंटर जनरेट करता है, यहाँ पे Electrophilic सेंटर जनरेट करता है और फिर उसके बाद में अपने पास यहाँ पे क्या हो जाता है, एडिशन एलिमिनेशन रिएक्शन हो जाती है, ठीक है। यहाँ पे पहले क्या होगा, मतलब एडिशन होगा, फिर उसके बाद में एलिमिनेशन होगा, ठीक है। यदि ऐसे ही नाइट्रेशन की बात करें, नाइट्रेशन ऑफ बेंजीन की बात करें तो उसके अंदर हम बोल सकते हैं कि जो एच एन ओ थ्री है वो in the presence of acid it will form like nitrenium ion, ठीक है। तो देखो यहाँ पे क्या करेगा, यहाँ पे पहले वाटर रिमूव कर देगा, ये यहाँ से ये वाटर रिमूव कर देगा, ठीक है। मतलब यहाँ पे जो पहला स्टेप है इसमें हाइड्रोजन क्या करेगा, ये हाइड्रोजन अब्स्ट्रैक्ट करेगा और यहाँ पे ये वाटर रिमूव करेगा और उसके बाद में ये क्या कर देगा, अपने पास नाइट्रेनियम आयन फॉर्म कर देगा। और नाइट्रेनियम आयन फॉर्म हो गया, उसके बाद में अपने पास ये बेंजीन रिंग है वो अटैक करेगी यहाँ पे, क्योंकि ये क्या हो गया अपने पास Electrophilic सेंटर हो गया, Electrophilic सेंटर हो गया, ठीक है। और ये अपने पास कौन सा था, ये अपने पास बोल सकते हैं इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन रिच सेंटर है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन रिच सेंटर है। तो ये क्या हो गया अपने पास सिग्मा कॉम्प्लेक्स हो गया, ये सिग्मा कॉम्प्लेक्स हो गया, ठीक है, इंटरमीडिएट बोल सकते हैं इसको। और यहाँ पे ये प्रोडक्ट फॉर्म हो गया, यहाँ पे ये प्रोडक्ट फॉर्म हो गया। तो देखो ये यहाँ पे हम यहाँ पे एक बात कर रहे हैं जनरल की जो नाइट्रेशन की है वो मैकेनिज्म कैसे होती है कैसे नहीं होती, सल्फोनेशन की बात करेंगे अब। तो ऐसे ही यदि हम सल्फोनेशन की बात करें, यदि हम ऐसे ही सल्फोनेशन की बात करें तो देखो इसमें क्या होगा, जो एस ओ थ्री है उस पर क्या करेगा, यहाँ पे डायरेक्ट ये अटैक करेगा, यहाँ पे ये डायरेक्ट अटैक करेगा और यहाँ पे फिर उसके बाद में क्या होगा, जो कि अपने पास जो ये है एच एस ओ फोर है, जो यहाँ पे क्या होगा, ये जो H plus plus H S O four minus present रहेगा, ठीक है। तो ये क्या करेगा, एज ए बेस काम करेगा, एज ए बेस काम करेगा। तो देखो यहाँ पे जो एस ओ थ्री है उसमें भी हम बोल सकते हैं कि यहाँ पे हाइड्रोजन लेके ये क्या कर सकता है, इसको एक्टिवेट कर सकता है, इसको एक्टिवेट कर सकता है। तो यहाँ पे देखो यहाँ पे हाइड्रोजन लेगा ये बाद में, और यहाँ पे ये क्या बोल सकते हैं इसको, यहाँ पे ये प्रोडक्ट फॉर्म कर देगा, यहाँ पे ये प्रोडक्ट फॉर्म कर देगा, ठीक है। तो यहाँ पे सल्फोनेशन की बात कर दी, लेकिन जो सल्फोनेशन है, जो सल्फोनेशन है उसमें एक दिक्कत है। उसमें दिक्कत ये है कि यदि हम इसको यदि हीट की प्रेजेंस में करवा दें, मतलब हीट दे दे इसको सल्फोनेशन होने के बाद में, तो अपने पास क्या हो जाता है, डिसल्फोनेशन हो जाता है। मतलब in the presence of heat ये क्या कर सकता है अपने पास, यहाँ पे डिसल्फोनेशन हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्या करेगा, यहाँ से देखो यहाँ पे वापस ये जो यहाँ पे जो यहाँ नेगेटिव चार्ज फॉर्म हुआ था वो रेजोनेट करके वापस क्या कर सकता है, इसको यहाँ पे डबल बॉन्ड फॉर्म कर देगा। तो ये वापस बेंजीन वैसे की वैसे मिल गई और एस ओ थ्री रिमूव हो गया। और वो किसकी प्रेजेंस में हो रहा है अपने पास, हीट की प्रेजेंस में हो रहा है, हीट की प्रेजेंस में हो रहा है, ठीक है। अब हम ऐसे ही फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन की बात करें तो फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन में अपने पास देखो क्या होता क्या है कि ये पहली बात तो मैं बता दूं कि जो ये रिएक्शन है उसके अंदर ये पहली ऐसी रिएक्शन है, फर्स्ट ऐसी रिएक्शन है जिसके अंदर हम देख सकते हैं कि कार्बन कार्बन बॉन्ड फॉर्म हो रहा हो, कार्बन कार्बन बॉन्ड फॉर्म फॉर्म हो रहा हो। देखो यहाँ पे हमने जितने भी यहाँ पे रिएक्शन देखी है, जैसे सल्फोनेशन, इसमें क्या है, कार्बन सल्फर है, कार्बन सल्फर है। ऐसे आयोडीन की बात करें तो सी आई की थी अपने पास, सी बी आर की थी, लेकिन ये एक ऐसी एक डायरेक्ट रिएक्शन है, मतलब एक ये सिंगल स्टेप ऐसी रिएक्शन है जिसके अंदर सी सी बॉन्ड फॉर्म होता है। तो इसीलिए इसमें क्या है, जो फ्रीडल क्राफ्ट है उसमें हमें नोबेल प्राइज मिला गया था, नोबेल प्राइज मिला था, ठीक है। तो देखो इसमें क्या करेंगे, हम सिलेक्टिविटी की बात करेंगे कि मान लो कि अपने पास ये अपने पास कोई सिस्टम है ऐसा, यहाँ पे C S two C S two plus बना, यहाँ पे सी एल अपने पास, ठीक है। तो पहली स्टेप में देखो यहाँ पे क्या हो रहा है अपने पास, यहाँ पे देखो यदि मैकेनिज्म की बात करें तो देखो पहले स्टेप में अपने पास कार्बोकेटाइन फॉर्म हो रहा है, कार्बोकेटाइन फॉर्म हो रहा है। तो देखो कार्बोकेटाइन हमें क्या करना है कि यहाँ पे सबसे मोर स्टेबल कार्बोकेटाइन फॉर्म करेंगे, मोर स्टेबल कार्बोकेटाइन फॉर्म होगा। फॉर एग्जाम्पल यदि मैं पूछूं कि यहाँ पे मेरे पास क्या है, C S three, C S two, C S two और सी एल है, ठीक है। तो यहाँ पे मेरी रिएक्शन कौन से कौन से पे जाएगी, तो देखो पहले स्टेप में मेरे कार्बोकेटाइन कहाँ फॉर्म होगा, पहले स्टेप में मेरे पास कार्बोकेटाइन यहाँ फॉर्म होगा और मेरे को बोला जाए कि यहाँ पे रिएक्शन होगी तो यहाँ पे रिएक्शन नहीं होगी। जो ये कार्बोकेटाइन है वो क्या करेगा, यहाँ पे प्राइमरी है तो यहाँ पे क्या करेगा, सेकेंडरी में चेंज हो गया अपने पास, क्या करेगा यहाँ पे पहले यहाँ पे ये सी एच है, ठीक है, और यहाँ पे ये सी एच थ्री है, ठीक है। तो ये क्या करेगा, पहले यहाँ पे यहाँ इसमें चेंज होगा, सेकेंडरी में चेंज होगा और उसके बाद में रिएक्शन होगी, ठीक है। तो पहली स्टेप में हमारे पास कार्बोकेटाइन फॉर्म होता है और उसके बाद में क्या होता है, देखो कार्बोकेटाइन फॉर्म होने के बाद में ये क्या करता है, अपने पास सिग्मा कॉम्प्लेक्स फॉर्म करता है और जो सिग्मा कॉम्प्लेक्स होगा उसमें बाद में जो A L C L three है अपने पास वो क्या करेगा, हाइड्रोजन को ऑफसेट कर लेगा, एच सी एल निकल जाएगा, A L C L three निकल जाएगा और ये प्रोडक्ट फॉर्म हो जाएगा, ठीक है। ऐसे ही बात करें फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन की, तो एसाइलेशन में क्या होगा, देखो जो पहले ये जो A L C L three है वो इसके साथ यहाँ पे क्या करेगा, कंबाइन करेगा और यहाँ पे ये कॉम्प्लेक्स फॉर्म करेगा और उसके अंदर क्या करेगा, ये अपने पास एसाइलेनियम आयन बनाएगा। तो ये क्या करेगा, Electrophilic सेंटर जनरेट कर रहा है, Electrophilic सेंटर जनरेट कर रहा है। और जो Electrophilic सेंटर है, जो Electrophilic अपने पास जो सेंटर है उस पर क्या करेगा, जो बेंजीन है अपने पास, जो बेंजीन है जो बोल सकते हैं न्यूक्लियोफाइल है, वो क्या करेगा, अटैक करेगा, ठीक है। ये क्या करेगा, अटैक करेगा और उसके बाद में अपने पास रिएक्शन हो जाएगी, ठीक है। और एट the end में ये प्रोडक्ट फॉर्म हो जाएगा, ये प्रोडक्ट फॉर्म हो जाएगा, ठीक है।
अब देखो जो अब हम बात कर रहे हैं, अब हम बात करते हैं एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो पहले इनको हम समराइज कर लेते हैं और फिर हम बात करेंगे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। तो देखो समरी देखें इनकी, तो हमने ब्रोमिनेशन में क्या देखा कि जो अपने पास लुईस एसिड की प्रेजेंस में ये कुछ ऐसा फॉर्म कॉम्प्लेक्स फॉर्म होगा, उसके बाद में ये प्रोडक्ट ऐसा फॉर्म हो जाएगा। नाइट्रेशन में नाइट्रेनियम आयन फॉर्म हुआ था और उसमें के बाद में अपने पास प्रोडक्ट फॉर्म हुआ था। सल्फोनेशन में भी हम बोल सकते हैं कि एसओ थ्री अपने पास इन द प्रेजेंस ऑफ क्या बोल सकते हैं एसिड में क्या रहता है अपने पास ये एक्टिवेट हो जाएगा और उसके बाद में ये यहाँ पे ये फॉर्म हो जाएगा, प्रोडक्ट फॉर्म हो जाएगा। लेकिन हमने बोला था कि यदि हम इसमें हीट डाल दें तो अपने पास डिसल्फोनेशन हो जाएगा और यहाँ पे वापस हमें एरोमेटिक रिंग फॉर्म हो जाएगी, ठीक है। ऐसे ही फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन की बात करें तो फ्रीडल क्राफ्ट में बोला था कि अपने पास कार्बोकेटाइन फॉर्म होगा और हमने बोल सकते हैं कि थ्री डिग्री, टू डिग्री और वन डिग्री अपने पास ज़्यादा स्टेबल रहेगा, ठीक है। ये इस ऑर्डर के अकॉर्डिंग हमें यहाँ पे प्रोडक्ट फॉर्म करना है, इसके अकॉर्डिंग हमें यहाँ पे प्रोडक्ट फॉर्म करना है। ऐसे ही एसाइलेशन की बात करें तो यहाँ पे बोल सकते हैं कि अपने पास एसाइलिनियम आयन फॉर्म हुआ था और उसके बाद में अपने पास ये प्रोडक्ट फॉर्म हुआ था, ठीक है। अब बात करते हैं हम एक्टिवेटिंग और डीएक्टिवेटिंग ग्रुप की, ठीक है, एक्टिवेटिंग और डीएक्टिवेटिंग ग्रुप की। तो देखो पहले यदि हम यहाँ पे रिंग में देखें कि अपने पास कौन कौन सी पोजीशन कौन सी है, तो अपने पास देखो दो ऑर्थो पोजीशन होती है, दो मेटा होती है और एक पेरा होती है, ठीक है। लेकिन अपने पास यहाँ पे एक, यहाँ पे बोल सकते हैं यहाँ पे एक इप्सो, इप्सो पोजीशन होती है। इप्सो पोजीशन वो होती है जहाँ पे अपने पास कोई ग्रुप जुड़ा हुआ हो। जैसे फॉर एग्जांपल यदि मैं बात करूँ लिविंग ग्रुप की, तो लिविंग ग्रुप बोल सकते हैं, मतलब जहाँ पे जिस सेंटर पे, जिस सेंटर पे अपनी रिएक्शन हो रही है, ठीक है। यदि मैं बोलूँ कि मेरी रिएक्शन यहाँ हो रही है तो मैं इसको इप्सो बोलूँगा, ठीक है। यदि मैं बोलूँ कि यहाँ पे मेरे पास ये सिस्टम है, यहाँ पे ये सी एच थ्री है, यहाँ पे मेरा सी एल है और यहाँ पे मेरी रिएक्शन हो रही है, तो मेरा ये जो सेंटर है वो कौन सा है, इप्सो सेंटर है, ये मेरे पास इप्सो सेंटर है, ठीक है। तो देखो एक्टिवेटिंग और डीएक्टिवेटिंग की बात करते हैं, उससे पहले हम क्या करते हैं, कोई यहाँ पे ग्रुप अटैच करते हैं, कोई सब्सटीट्यूट करके, और उसके बाद में हम रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर देखते हैं और उसमें देखते हैं कि अपने पास जो पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज फॉर्म हो रहा है वो स्टेबल हो रहा है या नहीं हो रहा। तो यदि मैं सी एच थ्री के केस में बात करूँ और यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ कि एन ओ टू का addition, H N O three nitration की बात करूँ यहाँ पे, तो यहाँ पे देखो एन ओ टू पहले नाइट्रेनियम आयन फॉर्म हुआ था। अब यहाँ, यहाँ पे ये क्या करेगा, पहले ये कार्बोकेटाइन फॉर्म होगा, जो सिग्मा कॉम्प्लेक्स होगा अपने पास, सिग्मा कॉम्प्लेक्स में देखो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ड्रॉ करें तो ये क्या होगा, थ्री डिग्री हो रहेगा, ये टू डिग्री, ये सेकेंडरी है और ये भी अपने पास सेकेंडरी है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे ये थ्री डिग्री है, तो यहाँ पे देखो ये किससे, ये किससे स्टेबलाइज है, ये हाइपर कॉन्जुगेशन से स्टेबलाइज है, ठीक है। यहाँ पे हाइपर कॉन्जुगेशन से स्टेबलाइज है। और यहाँ पे भी देखा जाए, जो यहाँ पे देखा जाए तो ये टू डिग्री है, यहाँ पे टू डिग्री है, तो मतलब अपने पास ऑर्थो वाला जो ये वाली रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है ये फेवरेबल है, ठीक है। ऐसे यदि हम पेरा अटैक करवाएँ, पेरा अटैक करवाएँ तो इसमें भी अपने पास थ्री डिग्री कार्बोकेटाइन फॉर्म हो रहा है, ठीक है।
थ्री डिग्री कार्बोकेटाइन फॉर्म हो रहा है। और हम मेटा की बात करें तो हमारे पास देख सकते हैं कि अपने पास जो टू टू और टू मतलब सेकेंडरी कार्बोकेटाइन फॉर्म हो रहा है। और सेकेंडरी कार्बोकेटाइन फॉर्म हो रहा है तो अपने पास थ्री डिग्री वाले ज़्यादा प्रीफर करेंगे ना, थ्री डिग्री वाले ज़्यादा प्रीफर करेंगे। हम बोल सकते हैं कार्बोकेटाइन की स्टेबिलिटी के अकॉर्डिंग देखें तो ये three degree two degree one degree रहता है, ठीक है। तो इसका बोल सकते हैं कि जो अपने जो सी एच थ्री के corresponding for the nitration, nitration के बात करें तो उसके अंदर जो सी एच थ्री ग्रुप है, सी एच थ्री ग्रुप है वो एक्टिवेटिंग ग्रुप है, कहाँ पे है, एक्टिवेटिंग ग्रुप है, और वो कहाँ पे कहाँ पे है अपने पास ऑर्थो पे है, और यहाँ पे क्या है, किस पे है, पेरा पे, ठीक है। अपना मेटा क्या बोल सकते हैं, मेटा के लिए क्या बोल सकते हैं, ये डीएक्टिवेटिंग हो गया, डीएक्टिवेटिंग हो गया, ठीक है। किसकी बात करें हम, ये नाइट्रेशन की बात करें और उसमें किस ग्रुप की बात करें हम, जो सी एच थ्री ग्रुप है वो एक्टिवेटिंग है और वो कहाँ कहाँ पे ऑर्थो पेरा पे है, लेकिन यहाँ पे डीएक्टिवेटिंग है किसके केस में, अपने पास मेटा के केस में, ठीक है। ऐसे ही मैं यदि इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप अटैच करके मैं रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाऊं तो देखो मैंने क्या किया, अब की बार एन ओ टू ग्रुप लिया है, ठीक है। एन ओ टू ग्रुप लिया तो मैंने पहले क्या किया, ऑर्थो पे अटैक करवाया, तो ऑर्थो में मेरे पास यहाँ पे कुछ ऐसी सिग्मा कॉम्प्लेक्स बोल सकते हैं, अपने पास सिग्मा कॉम्प्लेक्स फॉर्म हुआ, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है ये, ठीक है, सिग्मा कॉम्प्लेक्स की। तो देखो यहाँ पे देख सकते हैं जो पहली अपने पास स्ट्रक्चर है उसके अंदर जो पॉजिटिव पॉजिटिव चार्ज है उसकी वजह से ये क्या हो रहा होगा, अनस्टेबल हो रहा होगा, ये अनस्टेबल रहेगा, अनस्टेबल रहेगा तो यहाँ पे इसको हम प्रेफर नहीं करेंगे, ठीक है। ऐसे यदि मेटा की बात करें तो मेटा की बोल सकते हैं इसके बाद अपने पास जो तीनों रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर वो सारे अपने पास स्टेबल है, ठीक है। पेरा की बात करें तो पेरा में भी देख सकते हैं जो सेकंड स्ट्रक्चर है, सेकंड स्ट्रक्चर है उसके अंदर देखो यहाँ पे पॉजिटिव पॉजिटिव चार्ज फॉर्म हो गया, तो हम इसको भी प्रेफर नहीं करेंगे। तो इसका हम बोल सकते हैं कि यदि हमने पास एन ओ टू ग्रुप लगा हुआ है, मतलब अपने पास जो बेंजीन रिंग में एन ओ टू ग्रुप लगा है वो कौन सा डायरेक्टिंग होगा अपने पास, मेटा डायरेक्टिंग होगा। मतलब जो अब की बार जो इलेक्ट्रोफाइल आएगा वो क्या करेगा, ज़्यादा प्रीफर करेगा किस पे, मेटा पोजीशन पे अपने पास ज़्यादा प्रीफर करेगा, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे देखा जाए, यहाँ पे देखा जाए तो यदि हम बात करें कि जो बेंजीन है, जो बेंजीन है नॉर्मल बेंजीन है और जो अपने पास जो टोलुइन है उसमें यदि नाइट्रेशन की बात करें तो कौन सा ज़्यादा मतलब बोल सकते हैं कि कौन सा ज़्यादा प्रोडक्ट फॉर्म करेगा, ठीक है, मतलब कौन सी रिएक्शन फास्ट जाएगी। तो देखो यहाँ पे बेंजीन के केस में देखें तो बेंजीन के बाद एक ही पॉसिबिलिटी थी और यहाँ पे ऐसा यहाँ पे प्रोडक्ट फॉर्म होता है और वो इसकी एनर्जी देखें, एक्टिवेशन एनर्जी देखें तो अपने पास कुछ ज़्यादा ही है। जबकि in the case of like C H three, तो यहाँ पे सी एच थ्री में क्या रहेगा, जो सी एच थ्री है वो क्या कर रहा होगा अपने पास, यहाँ पे जो बेंजीन रिंग है उस पर क्या कर रहा होगा, electron density, electron density increase कर रहा होगा, और इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज करेगा तो उसकी वजह से क्या होगा अपने पास, यहाँ पे मान लो कि ये यहाँ पे कुछ एनर्जी था, यहाँ पे इसको डोनेट करना था, अब इसको एनर्जी में बढ़ा रहा हूँ तो होमो लूमो गैप कम कर रहा हूँ। होमो लूमो गैप किसके करस्पॉन्डिंग होता था अपने पास, एक्टिवेशन एनर्जी के करस्पॉन्डिंग होता था, तो इसका मतलब एक्टिवेशन एनर्जी में कम कर रहा हूँ तो यहाँ पे देखो मेटा के केस में देखा था अभी हमने कि जो सी एच थ्री ग्रुप है वो वहाँ पे नाइट्रेशन मेटा के केस में नहीं होती ज़्यादा, ठीक है, जबकि अपने पास ऑर्थो और पैरा होते हैं उनके केस में अपने पास ज़्यादा होती है, ठीक है। तो यहाँ पे बोल सकते हैं कि जो सी एच थ्री ग्रुप है उसमें जो नाइट्रेशन है उसमें जो सी एच थ्री ग्रुप है वो क्या करता है, अपना एक्टिवेटिंग ग्रुप काम करता है as a ortho and para position. तो यहाँ पे हमने इसको समराइज किया इन दोनों रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर से, मतलब इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग और डोनेटिंग से। तो हम देख सकते हैं कि जो इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट है डोनेशन बाय कॉन्जुगेशन है, है ठीक है, तो वो कौन कौन से ग्रुप होते हैं, जैसे एन आर टू हुआ, ओ आर हुआ, वो क्या करते हैं, एक्टिवेटिंग ग्रुप है कहाँ पे, कहाँ पे, ऑर्थो और पैरा पे, ठीक है, ऑर्थो और पैरा पे। और यदि हम इंडक्टिव की बात करें, जैसे एल्काइल ग्रुप रहा अपने पास, एल्काइल ग्रुप रहा, जैसे हाइपर कॉन्जुगेशन की बात कर सकते हैं इनमें, ठीक है, तो ये एक्टिवेटिंग ग्रुप है, ये भी कहाँ पे है कि ऑर्थो और पैरा पे है, जबकि मेटा पे ये नहीं होते, ठीक है, मेटा पे ये नहीं होते। ऐसी ही बात करें donation by conjugation and electron withdrawing group by inductive effect, जैसे फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन रहा, तो ये क्या रहते हैं, देखो डीएक्टिवेटिंग रहते हैं, कहाँ पे, ऑर्थो एंड मोस्टली पैरा पे। तो देखो क्या होगा इसके अंदर, क्या होगा कि ये अपने पास जो रिएक्शन होगी, जो रिएक्शन होगी वो ऑर्थो एंड पैरा पे रहेगी, लेकिन यहाँ पे ये क्या करेगा, डीएक्टिवेटिंग ग्रुप है, कहाँ पे, ये अपने पास मेटा है। देखो यहाँ पे देखो रिएक्शन कैसे होगी, तो ये फ्लोरीन है मान लो अपने पास, ये अपने पास फ्लोरीन है। पहली बात तो ये क्या है अपने पास इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, मतलब इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, ठीक है। अब इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है तो ये क्या करेगा, यहाँ पे इसको क्या बोल सकते हैं, यहाँ पे इसकी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी क्या कर रहा होगा, कम कर रहा होगा। इसकी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी जो अपने पास जो बेंजीन रिंग है उसकी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम कर रहा होगा, और यदि इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ये कम कर रहा है तो इसका मतलब बोल सकते हैं ये डीएक्टिवेट कर रहा है इसको, क्योंकि होमोलोमो, होमोलूमो गैप को ये क्या कर रहा है अपने पास, होमोलूमो गैप को इंक्रीज कर रहा है, तो हम बोल सकते हैं ये क्या हो गया अपने पास, डीएक्टिवेटिंग हो गया, ठीक है। अपने पास ये क्या हो गया, डीएक्टिवेटिंग हो गया। तो यहाँ पे देखो जो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है तो यहाँ कहाँ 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 प्रीफर करेगा, ये ऑर्थो और पैरा पे करेगा, ठीक है। ऑर्थो और पैरा पे क्यों करेगा, जो ये क्लोरीन के मान लो ये ऐसा कुछ है तो जो सी एल है अपने पास, यहाँ पे ये क्या करता है, कभी कभी इसके लोन पर रेजोनेंस करके यहाँ पे नेगेटिव चार्ज फॉर्म कर देते हैं, नेगेटिव चार्ज फॉर्म कर देगा तो ये यहाँ पे अटैक करेगा, और ऐसे ही यहाँ पे पैरा पे भी नेगेटिव चार्ज फॉर्म हो रहा होगा तो यहाँ पे ये किस पे, ऑर्थो और पैरा पे अपने पास यहाँ पे प्रोडक्ट फॉर्म करते हैं, ठीक है। ऐसे ही बात करें विड्रॉइंग बाय इंडक्टिव इफेक्ट, जैसे सी एफ थ्री हुआ, एन आर थ्री हुआ, तो ये डीएक्टिवेटिंग ग्रुप रहते हैं। उसका रीजन ये अभी है जो हम होमोलूमो को इंक्रीज कर देते हैं और वो किस पे प्रेफर करते हैं, मेटा पे। तो इसके, इसके केस में क्या होता है कि जो मान लो ये सी एफ थ्री है, तो सी एफ थ्री अब क्या करेगा, ये इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है और यहाँ पे इसके पास कोई लोन पेयर नहीं है, तो इसका मतलब क्या रहेगा, ये इंडक्टिव के थ्रू यहाँ पे, यहाँ पे क्या करेगा, यहाँ पे खींचेगा ये अपनी तरफ, यहाँ पे खींचेगा अपनी तरफ, तो जो अपने पास जो यहाँ पे जो ऑर्थो और जो पैरासाइड, पैरासाइड है वहाँ पे क्या करेगा, ये पॉजिटिव चार्ज ज़्यादा इंक्रीज करेगा, और पॉजिटिव चार्ज इंक्रीज करा तो ये इलेक्ट्रोफाइल पे तो अटैक नहीं कर सकते, तो सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी अपने मेटा पे पोजीशन पे रहेगी और वो क्या करेगा, यहाँ पे मेटा पोजीशन के थ्रू अपने पास इलेक्ट्रोफाइल पे अटैक करेगा, ठीक है। ऐसे ही हम देख सकते हैं जो विड्रॉइंग ग्रुप है, जो कॉन्जुगेशन से है, जो N O two, C N, C O R, ये सब क्या करते हैं, मेटा डायरेक्टिंग होते हैं, ठीक है। ये ऑर्थो और मेटा डायरेक्टिंग हमने देख लिया।
अब हम बात करते हैं कि हमसे एग्जाम में क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं। देखो अब एग्जाम में क्वेश्चन पूछते हैं वो हमें कुछ स्पेसिफिक पूछते हैं, ठीक है। तो यदि हम पहले एग्जाम्पल की बात करें, पहले एग्जाम्पल की बात करें तो इसके अंदर जो सी एच थ्री ग्रुप है, सी एच थ्री ग्रुप अभी, अभी हमने देखा तो ये क्या होता है अपने पास ऑर्थो और अपने पास पैरा डायरेक्टिंग होता है, ठीक है। ऐसे ही यदि मैं इस सी एच थ्री की बात करूँ तो ये मेरे पास कौन सा है, ऑर्थो और कौन सा डायरेक्टिंग है, पैरा डायरेक्टिंग है। तो इसके केस में जो ये वाला पहला वाला मेरा जो एग्जाम्पल है उसके केस में यदि मेरे पास मैं बोलूँ कि मेरे पास प्रोडक्ट कौन सा फॉर्म होगा, मैं बोलूँ कि अपने पास प्रोडक्ट कौन सा फॉर्म होगा, तो देखो प्रोडक्ट कैसा फॉर्म होने वाला है मेरे पास, देखो प्रोडक्ट कैसा फॉर्म होने वाला है अपने पास। यहाँ पे यदि इसकी बात करें तो इसमें बोल सकते हैं कि ये इसके केस में यदि सी एच थ्री के केस में देखें हम, जो सी एच थ्री के करस्पॉन्डिंग देखें हम, तो यहाँ पे देखो ये क्या कर सकता है, जो सी एच थ्री यहाँ पे रहेगा अपने पास, सी एच थ्री यहाँ पे रहेगा, तो और यहाँ पे यदि मैं इसको एन ओ टू लगाऊँ, यहाँ पे मैं एन ओ टू लगाऊँ और यहाँ पे सी एच थ्री लगाऊँ, तो देखो यहाँ पे तो ये क्या हो गया मेरे पास, क्राउडेड हो गया, क्राउडेड हो गया ना मेरे पास ये, मतलब यहाँ पे बोल सकता हूँ स्टेरिक रहेगा। एक ऐसी ही पॉसिबिलिटी है मेरे पास, ये तो, यह तो क्या हो गया दोनों के करस्पॉन्डिंग ऑर्थो हो गया, लेकिन मेरे पास हम बोल रहा हूँ कि मेरे पास ऑर्थो एंड पैरा रहते हैं, तो मैं इसके जो ये सी एच थ्री है उसके करस्पॉन्डिंग में पैरा रख दूँ और जो ये वाला है मेरे पास उसके करस्पॉन्डिंग में ऑर्थो रख दूँ, क्योंकि ये ऑर्थो और पैरा डायरेक्टिंग होता है। तो इसके केस में देख सकते हैं कि अपने पास स्टेरिक इसी के बीच में, इसके इससे नहीं है, तो इसका मतलब यदि इसमें और इसमें बात करें तो अपने पास प्रोडक्ट कौन सा फॉर्म होने वाला है, ये वाला प्रोडक्ट फॉर्म होने वाला है, ठीक है, ये वाला प्रोडक्ट अपने पास फॉर्म होने वाला है। ऐसे ही यदि मैं सेकंड एग्जाम्पल की बात करूँ, ऐसे ही यदि मैं सेकंड एग्जाम्पल की बात करूँ तो देखो सेकंड एग्जाम्पल में जो मेरा सी एच थ्री ग्रुप है, जो मेरा सी एच थ्री ग्रुप है वो कौन सा है मेरे पास, ऑर्थो एंड पैरा डायरेक्टिंग है, ऑर्थो एंड पैरा डायरेक्टिंग है। जबकि जो मेरा एन ओ टू है वो कौन सा डायरेक्टिंग था, वो मेटा डायरेक्टिंग था, मेटा डायरेक्टिंग था। तो इसका मतलब देखो यहाँ पे देखा जाए तो प्रोडक्ट सही फॉर्म हो रहा है, ये मतलब बोल सकते हैं कि ये एन ओ टू के करस्पॉन्डिंग ये क्या हो गया मेरे पास, यहाँ पे एन ओ टू के करस्पॉन्डिंग ये मेटा हो गया और सी एच थ्री के करस्पॉन्डिंग मेरा ऑर्थो हो गया, तो प्रोडक्ट ये वाला फॉर्म होने वाला है, ठीक है। तो हमें ऐसे देख रहा रहता है कि कौन सा ग्रुप ज़्यादा डोमिनेट कर रहा है, कौन सा ग्रुप ज़्यादा डोमिनेट कर रहा है। जैसे ही मान लो मेरी इस एग्जाम्पल की बात करूँ, ये इस एग्जाम्पल की बात करूँ तो देखो इस एग्जाम्पल में मेरे पास, मेरे पास क्या है, ओ सी एच थ्री ग्रुप है, एन ओ टू ग्रुप है। अब देखो जो एन ओ टू ग्रुप है वो क्या रहता है अपने पास, मेटा डायरेक्टिंग रहता है, मेटा डायरेक्टिंग रहता है ना ये तो। और ये अपने पास जो ओ सी एच थ्री है वो ऑर्थो एंड पैरा डायरेक्टिंग है, ऑर्थो एंड पैरा डायरेक्टिंग है। तो देखो इसके पास कितनी कंडीशन है, ये यहाँ पे दो ऑर्थो पोजीशन है और एक यहाँ पे पैरा पोजीशन है, जबकि जो एन ओ टू है उसके पास एक ही मेटा पोजीशन है, ठीक है। तो इसमें डोमिनेट कौन हुआ, डोमिनेट की बात करें तो कौन सा ग्रुप डोमिनेट हो रहा है, O C H three group dominate हो रहा है। तो अपने पास जो फाइनल प्रोडक्ट होगा वो ओ सी एच थ्री के करस्पॉन्डिंग हमें फॉर्म करना है, ओ सी एच थ्री के करस्पॉन्डिंग हमें फॉर्म करना होता है, ठीक है। तो यहाँ पे सल्फोनेशन की बात करें तो सल्फोनेशन कहाँ पे फॉर्म होगा अपने पास, S O three H form होगा और यहाँ पे एन ओ टू रहेगा, ठीक है, और यहाँ पे अपने पास ओ सी एच थ्री रहेगा, ओ सी एच थ्री रहेगा, या फिर अपने पास कौन सा प्रोडक्ट फॉर्म हो सकता है, ऑर्थो, ऑर्थो ऑर्थो अपने पास क्या हो सकता है, प्रोडक्ट फॉर्म हो सकता है।
ठीक है। तो अपने पास ये वाले प्रोडक्ट आएंगे। तो देखो यहाँ पे एन ओ टू के करस्पॉन्डिंग हमने प्रोडक्ट ड्रॉ नहीं किया, क्योंकि उसका रीजन ये था कि अपने पास जो ओ सी एच थ्री था उसका डोमिनेटिंग पावर ज़्यादा था, उसके में देख सकते हैं तीन पोजीशन है अपने पास, तो इसलिए बोल सकते हैं जो प्रोडक्ट होगा वो ओ सी एच थ्री के करस्पॉन्डिंग हमें प्रोडक्ट फॉर्म करना होगा। ऐसा ही एग्जाम्पल क्वेश्चन, ऐसे ही एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं हम Nucleophilic Aromatic Substitution की, तो हम बोल सकते हैं इसको दो पार्ट में पढ़ेंगे। पहला होगा एडिशन एलिमिनेशन मैकेनिज्म और सेकंड होगा एलिमिनेशन एडिशन मैकेनिज्म, ठीक है, उसको बोलते हैं हम बेंजाइन मैकेनिज्म। तो देखो एडिशन एलिमिनेशन रिएक्शन है उसको हम इप्सो रिएक्शन भी बोलते हैं, इप्सो रिएक्शन भी बोलते हैं। तो जस्ट फॉर एग्जांपल जो अपने पास जो सी एल है यहाँ पे करेगा, ये बेस अटैक करेगा, यहाँ पे बेस अटैक करेगा, तो पहले तो क्या हो जाएगा, ये एडिशन हो जाएगा, पहले केस में ये एडिशन हो जाएगा और उसके बाद में ये रेजोनेट करके वापस इसको रिमूव करके ये ऐसा कुछ प्रोडक्ट फॉर्म कर देगा। इसके मैकेनिज्म अभी हम देखने वाले हैं, ठीक है। ऐसे ही यदि एन एच थ्री की बात करें तो एन एच थ्री भी क्या, क्या करेगा अपने पास, यहाँ पे इस पर अटैक करेगा और यहाँ पे N H two group form कर देगा, ठीक है, और ये अपने पास प्रोडक्ट फॉर्म हो जाएगा, ठीक। अब इसकी यदि हम मैकेनिज्म की बात करें, हम इसके मैकेनिज्म की बात करें तो देखो पहले केस में क्या होगा, जो हाइड्रोक्सी ग्रुप है वो यहाँ पे अटैक करेगा, उसके बाद में ये रेजोनेट करके जो सिग्मा कॉम्प्लेक्स है जितना भी ये रेजोनेट करेगा और रेजोनेट करके फिर से वही बात हो जाएगी, जो ये यहाँ पे नेगेटिव चार्ज हुआ, ये नेगेटिव चार्ज हुआ स्टेबल यहाँ पे था क्योंकि यहाँ पे एन ओ टू ग्रुप था, तो यहाँ से ये क्या करेगा, यहाँ पे इसको वापस रिमूव कर देगा, ठीक है, यहाँ पे इसको रिमूव कर देगा, ठीक। तो यहाँ पे इसको बाद में ये कौन सा प्रोडक्ट फॉर्म हो जाएगा, ये वाला प्रोडक्ट फॉर्म हो जाएगा, ठीक, यहाँ पे ये वाला प्रोडक्ट फॉर्म हो जाएगा। और अपने पास यदि बेस प्रेजेंस है तो जो हाइड्रोजन है यहाँ पे उसको ये अब्स्ट्रैक्ट कर लेगा, ठीक है, यहाँ पे इसको अब्स्ट्रैक्ट कर लेगा, ठीक। तो ये वाली रिएक्शन इसकी होती है। ऐसे फॉर एग्जांपल जो एन ए एन एच टू है, तो अब देखो जो ये वाली रिएक्शन है ये हमने देख ली, कौन सी ये रिएक्शन कौन सी थी अपने पास, ये थी अपने पास पहले एडिशन हो रहा था अपने पास, ये पहले एडिशन हो रहा था और फिर अपने पास कौन सा हो रहा था, एलिमिनेशन रिएक्शन हो रही थी, और इसको हम बोल रहे थे कौन सी रिएक्शन बोल रहे थे, इप्सो रिएक्शन बोल रहे थे, ठीक है। ऐसे ही यदि मैं बात करूँ सेकंड की, जो सेकंड बोल रहे थे हम बोल रहे थे पहले क्या होगा, एलिमिनेशन होगा, पहले एलिमिनेशन हो फिर उसके बाद में मेरे पास एडिशन हो, उसके बाद में मेरे पास एडिशन हो तो उसको हम बोल रहे थे बेंजाइन रिएक्शन, बेंजाइन रिएक्शन बोल रहे थे। तो देखो इसके केस में क्या होगा, ये जो मेरे पास न्यूक्लियोफाइल जो यहाँ पे लिविंग ग्रुप है जो सी एल लगा हुआ है, तो यहाँ पे जो ये एन ए एन एच टू लिया है मेरे पास, ये नॉन न्यूक्लियोफाइल क्या होता है, बेस होता है, तो ये क्या करेगा, यहाँ से हाइड्रोजन अब्स्ट्रैक्ट करेगा, यहाँ से हाइड्रोजन अब्स्ट्रैक्ट करेगा और ये कुछ बेंजाइन फॉर्म कर देगा, यहाँ पे ये पहले बेंजाइन फॉर्म कर देगा, ठीक है, यहाँ पे बेंजाइन फॉर्म हुआ और उसके बाद में यहाँ पे ये एडिशन होगा, ठीक है। तो देखो यहाँ पे दो पॉसिबिलिटी थी, दो पॉसिबिलिटी थी कि जो बेंजाइन फॉर्म हो रहा है, यदि हम कोई ग्रुप लेके देखें तो ये बेंजाइन फॉर्म होगा, मान लो कि मेरे पास ये कुछ ऐसा बेंजाइन फॉर्म हो गया, बेंजाइन अभी हम देखेंगे फॉर्म कैसे हो रहा है, ठीक है। तो ये मेरे पास कोई बेंजाइन ऐसे फॉर्म हुआ यहाँ पे, यहाँ पे ये। अब इसके बाद दो पॉसिबिलिटी थी, जो एन एच टू है वो या तो यहाँ पे अटैक कर सकता है या यहाँ पे अटैक कर सकता है। तो ये अटैक किस पे डिपेंड करता है वो हम बात करेंगे इसमें, और इससे हमेशा जो डी यू के एग्ज़ाम है, जो नेट गेट है, जो आई I T jam है, मोस्टली I I T jam में तो हमेशा पूछा जाता है, ठीक है।
तो इसकी बात करेंगे तो इसमें देखो यहाँ पे ये फोर पे अटैक करा तो ये प्रोडक्ट फॉर्म हो गया, थ्री पे अटैक करा तो ये वाला प्रोडक्ट फॉर्म हो गया, ठीक है। तो इसकी मैकेनिज्म देखें पहले हम, तो देखो यहाँ पे जो बी आर है वो अपने पास क्या है, इस पर अटैक करेगा पहले, जो एन एन एस टू है वो यहाँ से हाइड्रोजन एब्स्ट्रैक्ट करेगा यहाँ से, ठीक है, और यहाँ पे क्या करेगा उसके बाद में ये रेजोनेट करके अपने पास ये बेंजाइन फॉर्म कर देगा, बेंजाइन फॉर्म हो गया। अब बेंजाइन फॉर्म होने के पास में अपने पास जो एन एन एस टू है, जो N S two, N S two है, एन एस टू, तो वो क्या करेगा, इसके पास ये दो पॉसिबिलिटी है, या तो यहाँ पे अटैक करे, यहाँ पे अटैक कराइए यहाँ पे, तो ये अपने पास कार्बेनाइन ऐसा कुछ फॉर्म हुआ और यहाँ पे प्रोडक्ट ऐसा फॉर्म हुआ। यदि मेरे पास यहाँ पे डोनेट करे तो अपने पास कुछ प्रोडक्ट ऐसा फॉर्म हुआ, यहाँ पे कुछ प्रोडक्ट ऐसा फॉर्म हुआ। अब हमें डिसाइड कैसे करेंगे, हम डिसाइड कैसे करेंगे कि अपने पास प्रोडक्ट कौन सा फॉर्म होगा। तो देखो इसमें हमेशा ऐसा बोला जाता है कि जो ट्रिपल बॉन्ड है, मतलब यदि मेरे पास मेटा पेरा, मेटा, मेटा और पेरा के बीच में यदि ट्रिपल बॉन्ड है, मतलब बेंजाइन फॉर्म हुआ है, तो हमेशा जो अटैक हो, और मेरे पास जो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप अटैच्ड है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप अटैच है, तो अटैक ऐसी जगह करवाना है कि जो अपने पास जो नेगेटिव फॉर्म होगा अटैक करवाने के मतलब एडिशन होने के बाद में जो नेगेटिव चार्ज फॉर्म होगा वो अपने पास पॉजिटिव चार्ज मतलब इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप के पास में होना चाहिए। कहाँ पे होना चाहिए, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप के पास में होना चाहिए। तो देखो यहाँ पे दो पॉसिबिलिटी थी मेरे पास, या तो मैं अटैक करवा दूँ यहाँ पे थर्ड पे अटैक करवा दूँ, या फिर मैं अपने पास यहाँ पे फोर्थ पे अटैक करवा दूँ, ठीक है, थर्ड पे अटैक करवा दूँ या फोर्थ पे अटैक करवा दूँ। तो देखो मैंने यहाँ पे किस पे अटैक करवाया, यहाँ पे फोर्थ पे अटैक करवाया, क्योंकि जो ये नेगेटिव चार्ज है वो किसके करस्पॉन्डिंग पास में, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप और जो नेगेटिव चार्ज है वो एक दूसरे के पास में है, ठीक है। और जब मैं थर्ड पे अटैक करवाता हूँ तो ये नेगेटिव चार्ज और ये इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप वो एक दूसरे से क्या है, फार है एक दूसरे से, तो इसको बोलते हैं ये डिसफेवर्ड होता है और ये अपने पास फेवर्ड होता है, मतलब प्रोडक्ट कौन सा फॉर्म होगा, ये वाला प्रोडक्ट फॉर्म होगा, ठीक है। ऐसे ही यदि मेरे पास ये इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है और वो मेरे पास कहाँ पे अटैच्ड है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, और वहाँ उसके अंदर मेरा जो बेंजाइन है वो क्या फॉर्म हो रहा है, जो ऑर्थो और मेटा के बीच में फॉर्म हो रहा है। तो फिर से वही बात आ गई, यदि मैं मेटा पे अटैक करवाऊंगा तो यहाँ पे क्या होगा, जो नेगेटिव चार्ज होगा वो ऑर्थो पे फॉर्म होगा और वो जो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप के पास में, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग के ग्रुप के पास में फॉर्म होगा, तो वो जो नेगेटिव है वो जो अपने पास इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप का जो पार्शली पॉजिटिव चार्ज होगा उससे स्टेबलाइज हो रहा होगा, तो उसके वजह से बोलते हैं कि अपने पास ये मेटा पे मेटा पे अटैक करता है, मेटा पे अटैक करता है और अपना ऑर्थो पे अटैक नहीं करता, ठीक है। तो मतलब प्रोडक्ट कौन सा फॉर्म होने वाला है अपने पास, मेटा डायरेक्टिंग प्रोडक्ट फॉर्म होगा, तो अपने पास ये वाला प्रोडक्ट फॉर्म नहीं होता। ये हमने बात कर ली इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग की, ठीक है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग की। ऐसे ही बात करूँ मैं किसकी बात करूँ मैं, यदि ओ सी एस थ्री की बात करूँ मैं, ओ सी एस थ्री की बात करूँ और मान लो कि मेरे पास ओ सी एस थ्री में मान लो मेरे पास ये वाला ग्रुप लगा हुआ है यहाँ पे, और मैं क्या करता हूँ एक नया गैस और ले लेता हूँ, उसके अंदर मैंने यहाँ पे ये लगा दिया, ठीक है। तो देखो इसके केस में मेरे पास जो पहला, पहली रिएक्शन है उसके केस में मेरे पास यदि देखो जाए तो बेंजाइन कुछ ऐसा फॉर्म हो रहा होगा, मेरे पास बेंजाइन कुछ ऐसा फॉर्म हो रहा होगा, ठीक है। तो इसके केस में भी हम देख सकते हैं जो ये ओ सी एस थ्री ग्रुप है वो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग नहीं माना जाएगा। यहाँ पे हम इंडक्टिव की बात करेंगे, आप इंडक्टिव की बात करेंगे यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे हम देखेंगे कि कौन कितना अपनी तरफ पुल कर सकता है, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कौन अपने पास कितनी पुल कर सकता है। जब तक हम उस पर यदि इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग की बात करेंगे तो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग की तभी बात करेंगे जब तक हम उस पर नेगेटिव चार्ज नहीं रख देते, मतलब उस पर चार्ज नहीं रखेंगे ना तब तक हम उसको इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप नहीं मानेंगे इसके अंदर, इस बेंजाइन के केस में, ठीक है। तो यहाँ पे इंडक्टिव की बात करेंगे और इंडक्टिव की बात करें तो यहाँ पे ये क्या करेगा, यदि मैं यहाँ पे नेगेटिव चार्ज फॉर्म करूँ, अरे अटैक यहाँ करवा के यहाँ नेगेटिव चार्ज फॉर्म करूँ तो मेरे पास क्या रहेंगे, ये यहाँ पे इंडक्टिव की वजह से स्टेबलाइज रहेगा, यहाँ पे इंडक्टिव की वजह से स्टेबलाइज रहेगा, तो अटैक कौन सी पोजीशन पे होने वाला है, मेटा पे अटैक होगा, ठीक है। ऐसे ही यदि मैं सी एल की बात करूँ, यदि मैं, मैं ऐसे ही मैं सी एल की बात करूँ तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे जो मेटा है उस पर मेरे पास दो पॉसिबिलिटी है बेंजाइन फॉर्म होने की, यहाँ पे दो पॉसिबिलिटी है, कौन कौन सी है, ये वाली पॉसिबिलिटी है, ठीक है। यहाँ पे देखा जाए तो अब यहाँ पे भी अटैक कर सकता है और यहाँ पे भी अटैक कर सकते हैं, तो अटैक कहाँ करेगा मेरा, फोर्थ पे अटैक करेगा। उसका रीजन क्या हो, जो यहाँ पे जो नेगेटिव चार्ज होगा वो ओ थ्री से स्टेबलाइज हो रहा होगा। लेकिन ये बात कर ली हमने जो ओ सी एच थ्री है एज ए इंडक्टिव इफेक्ट अपना काम करेगा। लेकिन मैं बोलता हूँ कि मेरे पास ओ माइनस है, मेरे पास क्या है, ओ माइनस है, तो इसके अंदर मेरे पास कौन सा प्रोडक्ट फॉर्म होगा। तो देखा जाए तो इसमें क्या होता है, देखो मैं तुम्हें बताता हूँ कि इसमें क्या होता है कि जो यहाँ पे ये है ना, ये जो ये अपने पास प्रोडक्ट है, तो देखो इसमें पहले देखा जाए तो बेंजाइन कहाँ फॉर्म होने वाला है, मेरे पास बेंजाइन कुछ ऐसा फॉर्म होने वाला है, ठीक है। अब मेरे पास जो एन एन एच टू है उसमें से जो ये है तो यहाँ अटैक कर सकता है, यहाँ पे अटैक करेगा। तो देखो यहाँ पे हम दो और ये कि यहाँ पे अटैक कर सकता है। तो यदि मैं इसको पाथ वन दूँ, यहाँ पे इसको पाथ वन दूँ और इसको पाथ टू दूँ, तो पहले पाथ टू की बात करें, पाथ टू की बात करें तो पाथ टू में अपने पास ये अपने पास कुछ ऐसा प्रोडक्ट फॉर्म होगा, यहाँ पे एन एच टू रहेगा, यहाँ पे ओ माइनस रहेगा और यहाँ पे नेगेटिव चार्ज रहेगा, ठीक है। और यदि पाथ वन की बात करूँ मैं तो पाथ वन में मेरे पास प्रोडक्ट कैसा फॉर्म हो रहा होगा, देखो पाथ वन की बात करें तो पाथ वन में मेरे पास ये एन एच टू ग्रुप यहाँ रहेगा और यहाँ पे ये नेगेटिव रहेगा और यहाँ पे ये नेगेटिव रहेगा, ठीक है। तो देखो जो ये वाले दो नेगेटिव है इनमें तो अब तो कोई इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग का कोई रहा ही नहीं ना, इफेक्ट ही नहीं रहा ना, ना तो कोई इंडक्टिव लग रहा ना अपने पास, ना कोई electron withdrawing group minus I लग रहा अपने पास। तो इसका मतलब बोल सकते हैं कि जो ये दोनों जो नेगेटिव है वो क्या करेंगे, रिपल करेंगे एक दूसरे को, रिपल्सन रहेगा इन दोनों के पास, ठीक है। तो इसका मतलब बोल सकते हैं कि ये वाला हम प्रीफर नहीं करेंगे और इसके केस में हम प्रीफर करेंगे कौन सा, थर्ड पोजीशन वाला। थर्ड पोजीशन वाला मतलब मेटा अटैक करवाएंगे इसके केस में। कब करवा रहे हैं, जब हमारे पास जो नेगेटिव चार्ज है, जो अपने पास जो नेगेटिव चार्ज है वो फॉर्म हो रहा हो किस पे, जो ये वाले इसके करस्पॉन्डिंग, ठीक। तो देखो नेगेटिव चार्ज एक दूसरे से क्या रहेंगे अपने पास, फार रहेंगे, तभी स्टेबल है।
फार रहेंगे तभी अपने पास स्टेबल है। तो हम क्या कंक्लूड निकाल सकते हैं कि अपने पास यदि इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है और यदि अपने पास कहाँ पे पोजीशन ऑर्थो और अपने पास पेरा पे अपने पास यदि बेंजाइन फॉर्म हो रहा है तो अपने पास कहाँ पे अटैक करवाना है अपने पास, सॉरी ऑर्थो और मेटा पे अपने पास, ऑर्थो एंड मेटा पे अपने पास क्या हो रहा है, अपने पास यहाँ पे बेंजाइन फॉर्म हो रहा है, तो हमें मेटा पे अटैक करवाना है, मेटा अटैक होगा और अपने पास ऑर्थो पे क्या होगा, ऑर्थो पे नेगेटिव चार्ज फॉर्म होगा, ठीक है। यदि ऐसे ही बात करूँ इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप, यदि इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप जिसमें मेरे पास ओ नेगेटिव रहेगा, ठीक है, ओ नेगेटिव रहेगा, तो इसमें अपने पास कहाँ रहेगा, जो ऑर्थो, यदि ऑर्थो और मेटा की बात करूँ मैं तो ऑर्थो और मेटा में देखो यहाँ पे अटैक करेगा, किस पे अटैक करेगा, ये ऑर्थो पे अटैक करेगा, ऑर्थो पे अटैक करेगा और मेरे पास मेटा पे नेगेटिव बनाएगा, मेटा पे नेगेटिव बनाएंगे, ठीक है। ऐसे ही यदि मैं बात करूँ, मैं जो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है उसके अंदर मेरे पास यदि बेंजाइन फॉर्म हो रही है मेरे पास मेटा एंड पेरा के बीच में, मेटा एंड पेरा के बीच में मेरे पास यदि हो रही बेंजाइन फॉर्म, तो ये कौन से डायरेक्टिंग होगा मेरे पास, ये पेरा पे अटैक करेगा, पेरा पे अटैक करेगा, पेरा पे अटैक होगा और मेरे पास कहाँ पे जो नेगेटिव होगा, जो नेगेटिव होगा मेरे पास वो मेटा पे नेगेटिव होगा, मेटा पे नेगेटिव फॉर्म होगा, ठीक है। ऐसे ही बात करूँ मैं किसकी, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप जो ओ माइनस है और उसके अंदर मेरे पास यदि बेंजाइन फॉर्म हो रहा है, मेरे पास ये बेंजाइन फॉर्मेशन हो रहा है, बेंजाइन फॉर्म हो रहा है मेटा एंड पेरा के बीच में, तो मेरे पास अटैक कहाँ होगा, मेरा अटैक होगा यहाँ पे मेटा पे अटैक होगा, मेटा पे अटैक होगा और मेरे पास जो नेगेटिव चार्ज फॉर्म होगा वो कहाँ पे, पेरा पे नेगेटिव चार्ज फॉर्म होगा, ठीक है। तो ये हम यहाँ से कंक्लूड कर सकते हैं। देखो एग्जाम में हमेशा इससे क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो इसको I think इसको इस टेबल को अच्छे से देखना और जनरलाइज करना कि हम ये क्यों बोल रहे हैं, ये हम क्यों बोल रहे हैं, ठीक है। तो देखो ये बात करते हैं हम किसकी चार्ज से, चार्ज से समझ सकते हैं, रिपल्सन से समझ सकते हैं, ठीक है। पॉजिटिव नेगेटिव अपने पास अट्रैक्शन रहेगा, नेगेटिव नेगेटिव रिपल्सन रहेगा, ठीक। तो आज के इस चैप्टर में हम इतना ही पढ़ेंगे और अब जो नेक्स्ट चैप्टर होगा उसमें हम हेट्रो एरोमेटिक की बात करेंगे, जैसे अपने पास फ्यूरान वगैरह हुआ, इन सब की हम बात करने वाले हैं, ठीक है। तो वो अपना जो लास्ट चैप्टर रहेगा Reaction Mechanism का, और उसके बाद में हम स्टार्ट करेंगे नेम रिएक्शन, ठीक है। Thank you for watching the video.